हेलो एवरीवन, इस वीडियो में आई विल शो यू कि कॉपी पेस्ट हम GST Portal पे कैसे कर सकते हैं जहाँ पे पेस्टिंग अलाउड नहीं होती। कुछ अमाउंट्स की फील्ड में gst में पेस्ट नहीं कर सकते, वो आज हम देखेंगे कैसे उसे सॉल्व कर सकते हैं। तो पहले आप मेरी वेबसाइट पे जाइएगा, डिस्क्रिप्शन में वेबसाइट का लिंक है। आप वेबसाइट पे ओपन करके पेस्ट फिगर्स इन जो GST Portal इस वाले बटन को क्लिक करके एक आपको छोटा सा सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना पड़ेगा। ये सॉफ्टवेयर दो तीन एम बी का ही है, कोई बड़ा सॉफ्टवेयर नहीं है, तो आपको एक मिनट लगेगा डाउनलोड करने में। यहाँ पे आप डाउनलोड क्लिक करके वर्जन 1.1 ये वाला वर्जन आप डाउनलोड करना। अब मैं इंस्टॉलेशन पर लगा देता हूँ इसे। बस हो गया, इंस्टॉल हो चुका है। अब इसे एग्जिट कर देना। अब क्या करना है आपको, ये वेबसाइट मेरे वापस यहाँ पे जाना है और आपको अपने कोई भी फोल्डर लेना है और राइट क्लिक करके एक न्यू यहाँ पे आपका ऑटो हॉट की स्क्रिप्ट आ जाएगा, इससे क्लिक करना है आपको और इसे आप कुछ भी नाम दे लो। अब इसको आपको राइट क्लिक करना है और एडिट इन नोटपैड या एडिट कुछ भी आपके यहाँ पे आ रहा होगा, आप एडिट क्लिक करना है। आप क्लिक कर देता हूँ। अब यहाँ पे ये सब हटा दो और आप ये वेबसाइट से ये वाला छोटा सा कोड है इसे कॉपी और इसे पेस्ट इसमें कर दो और इसे सेव कर दो और क्लोज कर दो। अब आपको इसे एक बार डबल क्लिक करना है कि अब ये बैकग्राउंड में रन होता रहेगा ये कोड, और अब आप कहीं भी पेस्ट कर सकते हो अपना डेटा। फॉर एग्जांपल इसी को ही हम कॉपी कर लिया है और अब आपको पेस्ट करने के लिए कैप्स लॉक प्लस वी दबाना पड़ेगा। तो ये एक्चुअली पेस्ट नहीं हो रहा है, खुद ही लिख रहा है जो आपने कॉपी कर रखा है। तो आपको जो भी फील्ड में अलाउड नहीं है पेस्ट करना तो आप भी उसमें पेस्ट हो जाएगा, क्योंकि इट विल एक्ट लाइक कि वो खुद टाइप हो रहा है। एक बार GST Portal पे भी ट्राई करके दिखा देता हूँ आपको। यहाँ पे देखो, यहाँ पे मैं पेस्ट कर रहा हूँ, इस फील्ड में वैसे पेस्ट नहीं हो रहा था, पर अब मैं कैप्स लॉक प्लस वी दबा के पेस्ट कर रहा हूँ तो ये पेस्ट हो जाएगा। इससे आप कुछ और भी कर सकते हो, इसी से आप इसे फिर एडिट करो। दिस इज एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन। यहाँ पे आप ये वाला कोड देखो, एग्जाम्पल ये टेक्स्ट रिप्लेसमेंट के लिए आप इससे इसमें पेस्ट कर दो। यहाँ पे ये मेल आईडी की जगह आप कुछ भी अपना लिख सकते हो। ये आप लिखोगे, आपको मैं एग्जांपल दिखाता हूँ, और आप ये लिखोगे, ये वाला मेल आईडी जैसे कुछ भी लिखोगे, आपका कोड आप अपना यहाँ पे कुछ भी लगा सकते हो। और इसको लिखने के बाद आपका क्या आना चाहिए यहाँ पे आप यहाँ लिख सकते हो। तो फॉर एग्जांपल आपको मैंने यहाँ पे मेल आईडी यहाँ लिखा है और अपनी मेल आईडी जो भी है मैंने यहाँ पे डाल दी है, और मैंने इसको सेव करके क्रॉस कर दिया और इसे बस रन कर दिया। यस, अब मैं कहीं भी जाके कहीं भी जाके मैं मेल आईडी लिखूँगा और स्पेस मारूँगा तो अपने आप ऑटोमेटिकली रिप्लेस होके जो भी मैंने वहाँ पे लिखा था वो आ जाएगा। तो आप यहाँ पे कुछ भी डाल सकते हैं, आपको जो भी आपके यूज़ में आए। इसको आप आप इसको जितनी बार भी लिख लो और अलग अलग चीज़ें यहाँ पे डाल सकते हो। जैसे यहाँ पे एड्रेस, या एड्रेस का कुछ ऐसा कोड डाल देना, कई बार आप एड्रेस सच में लिखना चाहते हो और वो एड्रेस बार बार रिप्लेस ना हो, तो यहाँ पे आप एड्रेस अपना कुछ भी डाल दो और वो अपने आप रिप्लेस हो जाएगा। आप जितने भी चाहो उतने भी यहाँ पे डाल सकते हो। और ये जो बैकग्राउंड में रन करेगा इतनी प्रोसेसिंग पावर नहीं लेगा ये, तो चिंता मत करना, इससे आपका कंप्यूटर स्लो नहीं होगा। इसे सेव करके पॉज करता हूँ। अब अब आपको इसको बार बार रन नहीं करना है। जब आप ऑफ करोगे कंप्यूटर और वापस ऑन करोगे तो ये आपको बार बार रन ना करना पड़े, तो इसका भी एक शॉर्टकट है। तो राइट क्लिक करके क्रिएट शॉर्टकट, ओके, पहले विंडोज़ की प्लस आर दबाओ, यहाँ पे आपको लिखना है शेल कॉलन स्टार्टअप, ओके, और ओके क्लिक करना है। अब ये फोल्डर आ जाएगा, यहाँ मैंने पहले तो कुछ डाल रखा है, इसको आपको कॉपी करके ये वाले फोल्डर में सेव करना है बस। अब हर बार आपका कंप्यूटर स्टार्ट होगा तो ये बैकग्राउंड में चल जाएगा, तो आपको बार बार इसको ऑन करने की ज़रूरत नहीं है।